जब नर्सरी से हम लोग मेन फ़ील्ड में धान को ट्रांसप्लांटिंग करने जा रहे हैं, तब बिचड़ा का जो ऊपरी हिस्सा है, उस ऊपरी हिस्सा को अगर हम लोग काट के हटा दे, तीन चार सेंटीमीटर जो पत्ता का पोर्शन है उसको अगर काट के हटा दे तो इसका और हटा के अगर उसको डिस्ट्रॉय भी कर दे तो इस, इसका अंडा को हम लोग नष्ट कर दे रहे हैं। तो उसके बाद अगर हम लोग ट्रांसप्लांटिंग करेंगे तो हम लोग नर्सरी से इसका मेन फ़ील्ड में आने आने का जो रास्ता है उसको बंद कर दिए देते हैं। दूसरी बात यह है कि अगर हमारे पास ट्राइकोग्रामा जैपोनिकम बोल के एक अंडा परजीवी अगर हम लोगों के पास है, बिहार एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी साबुन में इसका उपलब्ध, ये उपलब्ध है। ये ट्राइको कार्ड अगर हम लोग एक लाख ट्राइकोग्रामा का अंडा, पैरासिटाइज्ड कॉर्साइरा का अंडा प्रति हेक्टर में अगर जगह जगह पे अगर इंस्टॉल करते हैं तो ये अंडा से जो ट्राइकोग्रामा परजीवी निक, निकालता है वो परजीवी धान का स्टेम बोरर का अंडा अंडा के अंदर अपना अंडा देके स्टेम बोरर का अंडा को नष्ट कर देते हैं। अगर हम लोगों ने दूसरे तरीके दूसरे तरीके में अगर आते हैं तो बहुत इंपॉर्टेंट तरीका होता है फेरोमोन ट्रैप। ये फेरोमोन ट्रैप में मादा का गंध होते हैं, मतलब स्टेम बोरर का, तना भेदक का मादा का गंध होते हैं, यानी कि मादा का गंध होने के कारण पुरुष जो तितली है वो उसमें आकर आकर्षित होकर उसमें फंस जाते हैं और मर जाते हैं। तो इसमें मेटिंग नहीं हो, होने नहीं होने के कारण इसका अंडा नहीं, मतलब मादा ने अंडा नहीं दे पाते और इसका प्रकोप धीरे धीरे कम होता है। और भी तरीका है, जैसे रासायनिक तरीका है। उस रासायनिक तरीके में बहुत इंपॉर्टेंट एक केमिकल ये हो सकता है जिसको हम लोग बोलते हैं कार्टफ हाइड्रोक्लोराइड। ये कार्टफ हाइड्रोक्लोराइड का जो पाउडर फार्मूलेशन, जो पानी में घुलने वाला जो फार्मूलेशन होता है, वो फार्मूलेशन अगर एक से डेढ़ ग्राम प्रति लीटर पानी के हिसाब से घोल के अगर हम लोग छिड़काव करें तो हम लोग तना भेदक कीट को रोक सकते।